हेलो नमस्ते, आई एम दीपाली गोयल, स्वागत करती हूँ आप सभी का Science Magic पर। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं क्लासिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण के बारे में, और वर्गीकरण में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं किंगडम्स को यानी कि जगत को। सबसे पहले हमने देखा कि लीनियस नाम के साइंटिस्ट ने क्लासिफिकेशन की। स्टडी ऑफ क्लासिफिकेशन को क्या कहते हैं? टैक्सोनॉमी कहते हैं। टैक्सोनॉमी के जनक कौन है? लीनियस है। फिर हमने पढ़ा द्विनाम पद्धति के बारे में यानी बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में, यानी कि हर एक जीव को दो नाम दिए जाने चाहिए, एक होगा वंश का नाम जीनस का नाम और एक होगा जाति का नाम स्पीशीज का नाम। हमेशा लेटिन भाषा में होगा, लिखा इटैलिक्स में जाएगा, ठीक है। ये बात हमने डिस्कस कर ली थी। देन हमने पढ़ा कि आर एच विटकर ने पांच किंगडम क्लासिफिकेशन दिया। पहला था मोनेरा जिसमें बैक्टीरिया रखे गए, प्रोटिस्टा जिसमें जीव, आ, सारे परजीवी यानी प्रोटोजोआ रखे गए, कवक यानी फंजाई, और चौथा था Plantkingdom जो कि फिलहाल चल रहा है। Plantkingdom को भी हमने क्लासिफिकेशन किया, हमने प्लांट, Plantkingdom को बांटा दो ग्रुप में, एक कहलाए क्रिप्टोगैम, एक कहलाए फिनेरोगैम, अपुष्पित और पुष्पित पौधे। डिफ्रेंसिएशन क्यों किया? क्योंकि कुछ पौधे ऐसे थे जिनके अंदर फ्लावर यानी पुष्प नहीं होते, लेकिन कुछ पौधे ऐसे थे जिनके अंदर फ्लावर यानी पुष्प होती हैं। जिनमें पुष्प नहीं होते वो कहलाए अपुष्पित यानी क्रिप्टोगैम, और जिसमें पुष्प होते हैं वो कहलाए पुष्पित यानी कि फिनेरोगैम। हम पढ़ रहे हैं फिलहाल क्रिप्टोगैम के बारे में, और जिसमें हमने पहला थैलोफाइटा देख लिया है जिसमें सारे शैवाल आए थे जिनकी बॉडी का कोई स्ट्रक्चर नहीं होता, जिनके अंदर कोई वस्कुलर बंडल नहीं होता। दूसरा हमने पढ़ा ब्रायोफाइटा, जिसकी खास बात मैंने बताई पहली कि ये एम्फीबियन यानी उभयचर कहलाते हैं, दूसरी ये पृथ्वी और पानी दोनों पे रहते हैं, तीसरी मैंने इंपॉर्टेंट बात बताई थी कि इनके अंदर वस्कुलर बंडल तो नहीं होता, रूट स्टेम लीफ तो नहीं होता, लेकिन इनके अंदर रूट की जगह एक फॉल्स रूट यानी नकली जड़ें होती हैं जो कहलाती है राइजोइड। विद फिगर मैंने आपको दिखाई। फिर हमने बात की कि ब्रायोफाइटा जो होते हैं उनके यूजेस क्या हैं, सबसे बड़ा ब्रायोफाइट कौन सा है, हमने ये बात की। ये सारी बात खत्म करने के बाद, ठीक है, हमने सबसे बड़ा, अ, अ, एल्गी भी देखा था, मैक्रोसिस्टिस है ना, दैत्याकार शैवाल हमने पढ़ा था, सबसे बड़ा ब्रायोफाइट देखा था हमने, ठीक है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, उसके बाद आज हमें शुरू करना है टेरिडोफाइट, ठीक है। सबसे छोटा ब्रायोफाइट क्या था, वुप्सिस था, याद आया आप लोगों को। और सबसे बड़ा ब्रायोफाइट कौन सा था बताइए? सबसे बड़ा ब्रायोफाइट जो था आप लोगों ने कमेंट में बताना है। आप लोग मुझे कमेंट में बताएंगे कि सबसे बड़ा ब्रायोफाइट कौन था, ठीक है। अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो आप अपनी इंफॉर्मेशन से बताएंगे, अपनी लर्निंग से बताएंगे, और अगर आपको नहीं पता तो आप फिर पिछली वीडियो में जाएंगे और फिर बताएंगे। तो आज की क्लास में हमें क्या पढ़ना है स्टूडेंट्स, ये बिल्कुल क्लियर हो गया है। आज की क्लास में हमें टेरिडोफाइट पढ़ना है। क्या पढ़ना है? टेरिडोफाइट।
ठीक है, बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है, जल्दी से खत्म हो जाएगा। टेरिडोफाइट, देखो टेरिडोफाइट क्या होते हैं स्टूडेंट्स, ये भी एक पादप जगत है, लेकिन इनकी खास बात क्या है स्टूडेंट, इनकी खास बात है कि यह वस्कुलर क्रिप्टोगैम है। ये क्या है? वस्कुलर क्रिप्टोगैम है, यानी कि यह संवहन अपुष्पित पौधे हैं। इस बात का मतलब आप अब तक समझ ही चुके होंगे कि टेरिडोफाइट की मैंने एक ही खास बात बताई थी कि इनके अंदर वस्कुलर बंडल मौजूद होते हैं, और इस बात का मतलब भी यही है कि ये वस्कुलर अपुष्पित पौधे हैं, यानी कि इनके अंदर जाइलम या फिर मैं बोलूं संवहनी ऊतक, संवहनी ऊतक यानी कि वस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होता है, वस्कुलर टिश्यू मौजूद है। ठीक है, और अपुष्पित का मतलब क्या है कि इनके अंदर फ्लावर, फ्रूट, सीड एब्सेंट है, यानी कि फल, फूल तथा बीज नहीं होते। ठीक है, अभाव होता है इनका। ठीक है, उसके बाद आप लोग जानते हैं कि इनके पास रूट, स्टेम और लीव्स भी नहीं होती, यानी कि आप इनकी बॉडी को देख के क्लियरली नहीं बता सकते कि ये पत्तियां हैं, ये जड़ें हैं, ये तने तना है, आप ये नहीं बता सकते, ना ही आप थैलोफाइटा में बता सकते, ना ही आप ब्रायोफाइटा में बता सकते और ना ही टेरिडो में बता सकते। लेकिन एक खास चीज़ ये है कि ब्रायोफाइटा तो बिल्कुल ही नहीं पहचान सकते आप, लेकिन सॉरी थैलोफाइटा में तो आप बिल्कुल ही नहीं पहचान सकते, बिल्कुल एक जैसी बॉडी होती है, लेकिन ब्रायोफाइटा थोड़ी थोड़ी डिफ्रेंशिएट होने लग जाती है, मतलब ब्रायोफाइटा की बॉडी थोड़ी थोड़ी समझ में आने लग जाती है, टेरिडोफाइटा की और ज़्यादा समझ में आने लग जाती है, और आते आते जिम्नोस्पर्म जो है वो एकदम क्लियरली पता लग जाते हैं कि पौधे कैसे हैं। टेरिडोफाइटा में भी एक क्लास होती है जो एकदम अच्छे से समझ में आती है, उसकी बात भी हम अभी करेंगे। ठीक है, फिलहाल क्या बताया मैंने, इनके पास जड़, तना तथा पत्ते का अभाव होता है, ये नहीं होते इनके अंदर। क्लियर है। उसके बाद इनकी खास बात क्या है स्टूडेंट्स, इस किंगडम की खास बात है, टेरिडोफाइटा की खास बात है कि टेरिडोफाइटा जो थे वो पृथ्वी पर, पृथ्वी की जमीन पर उगने वाले पहले पौधे थे, क्योंकि थैलोफाइटा पूरी तरह पानी में रहते थे, ब्रायोफाइटा जमीन और पानी दोनों में नमी वाली जगह पर रहते थे, छायादार जगह पर रहते थे, लेकिन ये अगर मतलब सूखी जगह भी हो ना वहां पर भी ग्रो कर जाते थे। मतलब सूखी का मतलब एकदम ऐसे भी नहीं कि एकदम ही आप रेगिस्तान में ले गए, लेकिन काफी हद तक उससे बेटर थी, पहाड़ी इलाकों पे भी ग्रो कर जाते थे। तो ये क्या है, इनका खास बात क्या है, ये फर्स्ट टेरेस्ट्रियल, देखो ब्रायोफाइट भी था टेरेस्ट्रियल तो, यानी जमीन पे तो वो भी ग्रो करता था, लेकिन इनकी तरह नहीं, फर्स्ट टेरेस्ट्रियल प्लांट था, यानी पहला जमीन पर उगने वाला, उगने वाले पौधे थे। कौन से उगने वाले पादप हैं? कौन? हमारे टेरिडोफाइट। तो खास बात यही है स्टूडेंट, इस ग्रुप की दो बातें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो यही है। पहला क्वेश्चन आएगा कि कौन सा ग्रुप जो है उसके पास ऐसा कौन सा क्रिप्टोगैम है जिसके पास वस्कुलर बंडल होते हैं, या कौन से पौधों में सबसे पहले संवहनी ऊतक देखे गए, आप बोलोगे टेरिडोफाइटा में। या फिर क्वेश्चन आएगा आपके पास कि पृथ्वी पर पाया जाने वाला पहला टेरेस्ट्रियल प्लांट कौन सा था, तो आप बोलोगे टेरिडोफाइटा जो था वही पृथ्वी पर सबसे पहले उगने वाला पौधा था। क्लियर है? उसके बाद बात करते हैं स्टूडेंट्स, जैसे हमने पढ़ा कि एल्गी जो है वो तीन प्रकार की होती है, क्लोरोफाइकी यानी हरे शैवाल, फियोफाइकी यानी भूरे शैवाल, शैवाल और रोडोफाइकी यानी रेड एल्गी, रेड, लाल शैवाल। ठीक है, फिर हमने पढ़ा ब्रायोफाइटा भी दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं लिवरवर्ट, एक होते हैं मोसेस। उसी तरीके स्टूडेंट्स, उसी तरीके से टेरिडोफाइट भी चार कैटेगरी में बांटे गए। कितने भागों में? चार समूह बनाए गए टेरिडोफाइट के भी। अब पहले ही जान लो, ये चार समूह याद करना जरूरी नहीं है, मैं सिर्फ बता रही हूं ताकि आप लोगों के दिमाग में रहे कि हमने बांटा था इनको भी। कौन कौन से हैं देखो, पहला है हमारा सिलोप्सिडा, सिलोप्सिडा, दूसरा है हमारा लाइकोप्सिडा, तीसरा है हमारा स्फीनोप्सिडा और चौथा है हमारा टेरोप्सिडा। ठीक है, हिंदी में भी लिख देते हैं सिलोप्सिडा, फिर आया हमारे पास लाइकोप्सिडा, फिर आया हमारे पास स्फीनोप्सिडा और आखिरी आया हमारे पास टेरोप्सिडा। और इसमें भी स्टूडेंट्स, मैंने आपको बोला था ना एक बात अभी अभी स्टार्टिंग में क्लास में कि भाई जब टेरिडोफाइट आए थे ना तो वो काफ़ी एडवांस थे थैलोफाइट से भी और ब्रायोफाइट से भी। तो आपको इसकी एडवांसमेंट कहाँ नजर आई? जो टेरोप्सिडा के पौधे थे ना वो सबसे ज़्यादा क्लियरली दिखने वाले थे, इनके अंदर पहचान होने लगी थी कि शायद यहाँ पर जड़ होगी, शायद ये तना है, शायद ये पत्ते हैं, यानी इनकी बॉडी काफ़ी डिवाइडेड थी। ठीक है, इनके बाद कौन आए? हमारे जिम्नोस्पर्म आए थे, यानी अनावृत बीजी आए थे, जो कि हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो अभी तक मैंने आपको क्या बताया? मैंने बताया टेरिडोफाइट कहलाते हैं वस्कुलर क्रिप्टोगैम, यानी कि संवहनी अपुष्पित पौधे। ठीक है, ये वह पौधे हैं जिनमें पहली बार वस्कुलर बंडल देखे गए, यानी संवहनी ऊतक देखे गए। वो बात अलग है कि इनके अंदर प्रॉपरली जाइलम और फ्लोएम बहुत अच्छे लेवल पे नहीं थे, ठीक है, मतलब बहुत अच्छे से डेवलप्ड नहीं थे जाइलम फ्लोएम, लेकिन कुछ कुछ फीचर्स आ गए थे। ठीक है, जैसे कि कैमरा, अगर फ़ोन में कैमरा देखें तो पहले बहुत ही बुरे क्वालिटी के कैमरे आते थे, लेकिन फिर धीरे धीरे जो मेगा पिक्सल्स हैं वो बढ़ते गए बढ़ते गए और आज के कैमरा बहुत क्लियर आने लगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि पुराने फ़ोन में ऐसा नहीं था कि कैमरा थे नहीं, लेकिन आज के टाइम से पुराने ज़माने के थे। समझ में आया? बस उसी तरीके से टेरिडोफाइटा में ऐसा नहीं है कि वस्कुलर बंडल होते नहीं है, लेकिन पुराने ज़माने के होते हैं, यानी पूरा एडवांस नहीं है ये। जो एंजियोस्पर्म हम करेंगे, आवृत बीजी करेंगे, उनके अंदर जाइलम और फ्लोएम हाईली एडवांस्ड यानी बहुत अच्छी तरीके से डेवलप्ड होंगे। क्लियर है? चलिए, तो उसके बाद मैंने क्या बताया? मैंने बताया कि टेरिडोफाइटा पहले ज़मीन पर पाए जाने वाले पौधे थे जो पूरी तरीके से ज़मीन पर ही रहते थे। फिर मैंने बताया कि टेरिडोफाइटा के चार समूह हमने किए, कौन-कौन से? लाइकोप्सिडा, स्फीनोप्सिडा, सिलोप्सिडा और टेरोप्सिडा। क्लियर है? उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे? अब हम पढ़ेंगे टेरिडोफाइटा में प्रजनन यानी रिप्रोडक्शन। लेकिन उससे पहले एक बात जान लो, क्या है वो बात आपको याद रखना है स्टूडेंट्स। देखो, थैलोफाइटा जो थे वो पानी में ही रहते थे प्रॉपरली, हर टाइम पानी में ही रहते थे, तो उनको प्रजनन के लिए पानी ही सहारा बन जाता था, पानी के द्वारा ही पॉलिनेशन यानी परागण हो जाता था। ब्रायोफाइटा भी पानी के आसपास थे तो उनमें भी पानी से हो जाता था। आपको याद रखना है, भले ही ये टेरिडोफाइटा ज़मीन पर उगते थे, भले ही ये पूरी तरीके से ज़मीन पर पाए जाने वाले पौधे थे, लेकिन फर्टिलाइजेशन के लिए या मैं बोलूँ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए इन्हें पानी की ज़रूरत थी। तो यहाँ पर आप लिख लो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि पोलिनेशन यानी इनका भी परागण पानी के द्वारा ही होता है, वाटर के द्वारा ही होता है। यानी ये लोग भी रिप्रोडक्शन प्रजनन नहीं कर सकते बिना पानी के। प्रजनन के लिए इनको भी पानी चाहिए, भले ये ज़मीन पे उगने वाले पौधे थे। ठीक है, जिम्नोस्पर्म में, एंजियोस्पर्म में नहीं चाहिए होता पानी, लेकिन इनको चाहिए होता है, इनके लिए कंपल्सरी है। जिम्नो और एंजियो के लिए होता है कि पानी से भी हो जाता है, ठीक है, मतलब वो पानी हो चाहे ना हो उन्हें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इन्हें पानी चाहिए। क्लियर है? आगे बात करते हैं रिप्रोडक्शन की। तो ये करते हैं लैंगिक प्रजनन। लैंगिक प्रजनन यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और बिल्कुल सेम टू सेम जैसा कि ब्रायोफाइटा करते थे, ये भी इनके पास भी एक नर भाग होता है यानी कि एक मेल भाग होता है, और एक मादा भाग होता है यानी कि एक फीमेल भाग होता है। बिल्कुल सेम टू सेम जैसे ब्रायोफाइटा के नर के भाग को एंथ्रीडियम कहते थे, इसके नर भाग को भी एंथ्रीडियम यानी पुंधनी कहते हैं, और इसके मादा भाग को भी archegonium, archegonium same to same यानी कि स्त्रीधनी कहते हैं।
क्लियर है? तो बिल्कुल रिप्रोडक्शन बिल्कुल सेम टू सेम है ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट का। क्लियर है? अब जो आखिरी बात हमें डिस्कस करनी है वो देखते हैं, हम देखते हैं क्या टेरिडोफाइट के एग्जाम्पल और उनके यूजेस। तो टेरिडोफाइट के एग्जाम्पल याद रखने हैं आपको, कौन कौन है? देखो एक है एडिएंटम का पौधा, ठीक है। अब एग्जाम्पल मैं आपको क्यों बता रही हूँ, देखो आपके पास सीधे सीधे क्वेश्चन आएगा, निम्न में से कौन एक टेरिडोफाइट है, ठीक है। अब आपको पौधों के नाम, कितने पौधे होते हैं कैसे याद रखोगे, तो जो गिने चुने जो पेपर में देखने को मिलते हैं ना वो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। जब भी ये नाम दिखे आप समझ जाना ये टेरिडोफाइट है, ठीक है। ये बात मैंने आपको थैलोफाइटा में भी रिपीट की थी, ब्रायो में भी रिपीट कर रही थी और यहाँ पे भी कर रही हूँ और आगे भी करूंगी, ठीक है। तो टेरिडोफाइटा के छह सात एग्जाम्पल दे रही हूँ, बस वो याद रखने हैं। एडिएंटम, और हो सका कोशिश करूंगी मैं आगे इनके लिए आपको ट्रिक्स भी दे दूँ, ठीक है, लेकिन फिलहाल थ्योरी कर लो। एडिएंटम हो गया, टेरिस, देखो टेरिडोफाइटा का टेरिस मिलता जुलता नाम है तो टेरिस हो गया। पी इसमें साइलेंट है, जैसे इसमें पी, पटेरिडोफाइटा नहीं बोलते इसको हम, प टेरिडोफाइटा नहीं बोलते, प साइलेंट है, टेरिडोफाइटा बोलते हैं। उसी तरीके से पटेरिस नहीं है ये टेरिस है। उसी तरीके से ड्रायोप्टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, अब पी बीच में आ गया ना तो ये हो गया ड्रायोपटेरिस, ड्रायोप्टेरिस, ठीक है। और कौन सा इसका एग्जाम्पल आप याद रख सकते हो, फिलेजिनेला, फिलेजिनेला। और कौन सा याद रख सकते हो आप, आप याद रख सकते हो इक्वीस्टेम, इक्वी स्टेम याद रख सकते हो। और कौन सा, लाइकोपोडियम, देखो लाइकोप्सिडा था ना उसी से आया है लाइकोपोडियम। और इसका एक यूज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लाइकोपोडियम है ना स्टूडेंट्स, ये इस्तेमाल होता है दवाइयां बनाने में, यानी ये मेडिसिन्स में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला टेरिडोफाइट है। क्लियर है? नेक्स्ट आप याद रख सकते हो कौन सा, मार्सिलिया। मार्सिलिया का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट यूज है, वो क्या है, मार्सिलिया लोग काफ़ी जगहों के लोग एज अ सब्जी खाते हैं, एज अ वेजिटेबल खाते हैं मार्सिलिया को, ठीक है। और लास्ट एग्जाम्पल जो आपको याद रखना है वो है एजोला, और इन सभी में जो इंपॉर्टेंट सबसे ज्यादा है वो भी है एजोला। क्या है, एजोला। अब एजोला का क्या यूज है, तो आपको याद रखना है एजोला जो टेरिडोफाइट है वो यूज होता है धान की खेती में, धान की खेती में उर्वरक की तरह, यानी कि फर्टिलाइजर in rice field. ठीक है, अब ये क्यों? देखो आपको याद होगा जब मैंने मोनेरा करवाया था, रिपीट करना एक बार, दिमाग को बहुत ध्यान से जोर देके देखना। जब हमने मोनेरा किया था, मोनेरा में हमने बैक्टीरिया पढ़ा था, लिख भी दूं साथ में, कंफ्यूजन नहीं होगी। देखो जब हमने मोनेरा पढ़ा था तो हमने बोला था मोनेरा में सारे के सारे बैक्टीरिया आते हैं, यानी कि सारे के सारे जीवाणु आते हैं। याद आई ये बात? फिर मैंने बोला था कि मोनेरा के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि मैंने आपको एक बताया था साइनोबैक्टीरिया, याद है, जिसे मैंने बोला था ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं क्या, नील हरित शैवाल। याद आई ये बात? ये हमने डिस्कस किया था, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, फिर मैंने आपको बोला था कि ये नील हरित शैवाल है ना, ये प्रकाश यानी फोटोसिंथेसिस भी करते हैं, मतलब सूरज की सनलाइट की मदद, मदद से ये लोग अपना खाना बनाते हैं। और दूसरा, ये कीमो ऑटोट्रोफ हैं, यानी कि ये रसायन से भी अपना खाना बनाते हैं। याद आया? फिर मैंने आपको बोला था कि इसके कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि है एनाबिना, नोस्टोक और राइजोबियम। और मैंने ये भी बोला था राइजोबियम तो मेल कांस्टेबल में पूछा भी गया था। ये तीनों नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं, नाइट्रोजन का स्थानीकरण करते हैं। याद आई? दोबारा सुनो, मैंने बोला था कि मोनेरा में कुछ जीवाणु होते हैं जिन्हें बोलते हैं साइनोबैक्टीरिया, नील हरित शैवाल, जो कि है नोस्टोक, एनाबिना और हमारा राइजोबियम। ये क्या करते हैं, ये नाइट्रोजन का स्थानीकरण करते हैं, हवा में से नाइट्रोजन को पकड़ के उसे नाइट्रेट, नाइट्राइट, अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं। याद आई ये बात? बस चावल को ग्रो करने के लिए नाइट्रोजन की बहुत रिक्वायरमेंट होती है। धान को ग्रो करने के लिए, धान की वृद्धि के लिए, धान की खेती के लिए हमें चाहिए होती है नाइट्रोजन की फिक्सेशन, क्योंकि धान को बहुत सारा नाइट्रेट, नाइट्राइट चाहिए होता है ग्रो करने के लिए। तो नाइट्रेट और नाइट्राइट कहाँ से आएगा? जब कोई बैक्टीरिया उसकी नाइट्रोजन को फिक्स करेगा, क्योंकि पौधों में तो इतनी हिम्मत होती नहीं कि वो नाइट्रोजन को पकड़ के। देखो बहुत सिंपल सा एग्जांपल मैं इसके लिए देती हूँ कि कच्चे फल, मान लीजिए आपको किसी ने कच्ची घिया, कच्चा तोरी दे दी और कहा कि खा ले, तो आप क्या कहोगे? भाई मैं कच्ची नहीं खा सकता, मुझे ये पका के दो। तो वो पक, पकने के लिए किचन में जाएगी और किचन में मम्मी क्या करेगी, उस सब, उसकी सब्जी बना के आपको देगी। बस वैसे ही पौधों के पास नाइट्रोजन ही नाइट्रोजन है, लेकिन ये कहते हैं ये कच्ची है, हम नहीं खाते। तो इस नाइट्रोजन को पकने के लिए भेजा जाता है किचन में, ठीक है। और किचन में कौन काम करता है? किचन में काम करते हैं ये बैक्टीरिया, और उसको पकाते हैं, यानी कि नाइट्रेट और नाइट्राइट बनाते हैं, और फिर मज़े से पौधे उसे खाते हैं, ठीक है। इस बात को रिपीट करके सुन लेना, ठीक है। अब किचन का काम कौन करता है स्टूडेंट? यहाँ पर किचन का काम एनाबिना के लिए काम करता है एजोला।
यानी कि चावल में चावल में क्या किया जाता है, चावल में जो खेत जो खेत है चावल के, उसमें उर्वरक के तौर पे ये पौधा डाल दिया जाता है। ठीक है, खेत में एजोला डल गई। अब एजोला क्या हो गई, किचन बन गई, इसके अंदर ग्रो करेंगे एनाबिना, और एनाबिना वहां पर नाइट्रोजन का फिक्सेशन करेंगे यानी स्थानीकरण करेंगे, और नाइट्रोजन फिक्स होकर राइस को ग्रो करने में मदद करेगी। तो हमने क्या पढ़ा स्टूडेंट, हमने पढ़ा इंपॉर्टेंट कि एजोला जो होता है वह राइस फील्ड में डाला जाता है नाइट्रोजन की फिक्सेशन के लिए, और एजोला में कौन ग्रो करता है, एनाबिना। क्लियर है? तो यहाँ पर स्टूडेंट्स हमारा चैप्टर, हमारा टॉपिक टेरिडोफाइटा जो है वो खत्म होता है। क्या क्या पढ़ा हमने? हमने पढ़ा कि टेरिडोफाइटा पहले टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स थे, यानी टेरेस्ट्रियल प्लांट्स थे, यानी धरती पे उगने वाले पहले पौधे थे। ये पहले वह पौधे थे जिनमें संवहनी ऊतक यानी वस्कुलर बंडल देखा गया। इनकी चार क्लासेस हैं, सिलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, टेरोप्सिडा, स्फीनोप्सिडा। इनके एग्जाम्पल्स हमने डिस्कस किए, Adiantum, Pteris, Dryopteris, Equisetum, Selaginella, Marsilea जो कि सब्जी के तौर पे यूज़ होता है। और हमने कौन सा किया, हमने एजोला किया जो कि धान की खेती में उर्वरक के तौर पे यूज़ होता है क्योंकि इसमें एनाबिना ग्रो करते हैं। और हमने कौन सा किया, हमने किया दवाई की तरह यूज़ होने वाला हमारा आ, कौन सा पौधा, लाइकोपोडियम किया। फिर हमने डिस्कस किया कि ये प्रजनन करते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं पानी की मदद से। इनके पास एंथ्रीडियम होता है मेल भाग, आर्किगोनियम होता है फीमेल भाग, जो कि रिप्रोडक्शन में मदद करता है। तो ये पूरी क्लास थी हमारी किससे रिलेटेड, टेरिडोफाइटा से रिलेटेड। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक जिम्नोस्पर्म के साथ, और बहुत सारे क्वेश्चंस भी करेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, टेक केयर। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ओके, कोई भी कमेंट, कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट करिए या फिर telegram channel को सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye.